पिच्छे वाणों को क्या ना एकमन चुप करेंगे थड़ा था भुटाजिंदी एकमन स्वाइट प्लीज हमने आज अमारी प्रदेश कारिय कारणी की मिटिंग पार्टी के प्रदेश अजयक्सरी अशो करोड़ा जी के अजयक्स्ता में बुलाई और इस मिटिंग का बुलाने का मकसद एक तो जीन का जो उप्चुनाव था उसके उपर सब साथियों के साथ चर्चा करने की बात थी वहीं उसके साथ साथ विदान सबा का सतर आ रहा है और ये आखरी बजट सतर है इसके बाद तो सोई फिर्टी अगला जो कोई विदान सबा का सतर आएगा तो वो पारलेमेंट के चुनाव के बाद या फिर विदान सबा के चुनाव के बाद ही नया सतरास के गा, तो उसके लिए भी हमने अपने सारे पार्टी के जो पदा दिका रही हैं, उनको भी एक जुमेवारी लगाई जहां विदायकों को, इस बात के लिए उनसे तर्चा करीगी, कि वही आप अपने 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 इलाके की समश्चा जो है, उसके लिए ज्याद इसके सरकार की तरफ से कोई कम्यां खाम्या है, कहीं सड़क की दिक्कत है, कहीं पाणी की दिक्कत है, कहीं बिजली की दिक्कत है, कहीं होस्पिटल की दिक्कत है, कहीं डॉक्टर्ज नहीं है, कहीं मास्टर नहीं है, उन्हें का कि वह एक लिस्ट बना कर कि आप हमें दो, त कि उनकी जो जुम्मेवारी लगाई थी उन्होंने अपनी तरफ से जुम्मेवारी निवाई लेकिन उसके साथ साथ उनसे ये भी कहा कि वो एक बार फिर उन बूत पे जाकर के उन लोगों से जरूर मिले जिन लोगों ने उनके साथ खड़े हो करके पार्टी के परती अपना मत दिया था और जहां मत दिया उसके बाद भी उन बूतों के उपर वोट नहीं आए उसका क्या कारणडा अगर लोगों ने वोट डाले है तो उनसे एफिडेवट लेकर क्या हो ताकि एलेक्शन कमिशन को एफिडेवट के साथ मिला जाये कि हमने अपना वोट डाला था लेकिन कहीं ना कहीं एक कोई बड़ी मैनेजमेंट इसमें की गई है जिसकी वज़े से हमारे बोट को तो एन पिछली पंक्ती में लाकर के खड़ा कर दिया और जो लोग पिछली पंक्ती में खड़े थे उनको कहीं आगे ले जाने का काम किया उस पे भी हमने उनकी सब की जुम्हारी लगाई है आप लोगों से भी एक चीज जुरूर करना चाओंगा आप सब साथी वहां पे चुनाव के दोरान गए थे मुझे बहुत सारे साथी आप में से वहां चुनाव में मिले और वाकी और भी जिनों के पत्तरकार जो है वहां पे आते थे रोजानाव कोई ना कोई पत्तरकार साथी मिलता रहता था जब भी मिलते थे आपस में बादचीत होती थी तो सब से खुल करके जब पूशते थे बी चलो राजनितिक बाते तो हम अपनी तरफ से क्या पक्स रखें और आप एक पत्रकार के राते अपनी तरफ से क्या बात कें लेकिन क्योंकि बहुत सारे पत्रकार साथियों के साथ ऐसे संब्ध भी है जिन से हम खुल करके सारी बातों की चर्चा कर सकते है मैंने उन से पूछा था कि आप बताओ कि क्या ऐसा संबभ है कि 60 ऐसे बूत हो जिनके उपर इंडियन नेशनल लोगदल पार्टी को एक दोर तीन की संख्या में बोट मिले मैं ये मान सकता हूँ कि कोई एक अदे बूत पे तो कोई ऐसा नतीजा आ सकता है लेकिन वो भी हमारे लिए संब बात नहीं है कि एक बूत पे भी हम तीन या दो एक बोट तक सिमित रहे जाएंगे हमारी पार्टी का संख्यन कोई आज का नहीं है बहुत पुराना संख्यन है आज भी हम भूत के सतर के उपर हमारे पास 20-20-30-30 ऐसे कारिये करता साथ ही है जो आज भी पार्टी के संठम को मजबूत करने का काम करते हैं चाहे वो शेर है, चाहे वो कोई कस्वा है, चाहे कोई गाउं के बूत है लेकिन उसके बावजूद है अगर नतीजा इस किसम का आता है तो फिर सोई फीशती है हमें अलेक्शन कमिशन के पास इस बात के लिए जाना पड़ेगा और जाकर के अलेक्शन कमिशन से इस बात के लिए रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी कि इस टुनाव की निस्पक्स जांच हो और आप अपने लेवल पे या किसी अजनसी के माद्यम से इस बात की सो फिश्टी जांच कराएं कि किस तरह से इस अलेक्शन के अंदर है जहां आपका इसका इवियम का इस्तेमाल किया गया है वहीं उसके साथ साथ जो पैसे का दुरूप्योग हुआ है जिन लोगों ने लोगों की माईन को ख़ी दे का काम किया है जिन्हों ने पाँच हजार से आठ हजार रुपे वोट तक के दिये है जिन्हों ने शराब बांटने का काम किया है ऐसे लोगों की जानकारी भी अलेक्शन कमिशन हासिल करे और जिस पार्टी के लोगों ने इस तुनाव के अंदर पैसे का शराब का इस्तेमाल किया उन पार्टियों के उपर आने वाले समय में अलेक्शन के उपर बैन लगना चाहिए अजरवाइज ये मान के चलो कि इस परजात अंतर पर ना लेगा तहीना कि यह ऐसे लोगों की गुस्पेट हो जाएगी जो जहां परजात अंतर को कमजोर करेंगे वहीं पैसे के वल्बूते के उपर अपनी ताकत बढ़ाएंगे जब वो लोग ताकत में आएंगे तो सो फिजदी बरस्ता चार को और ज़्यादा बढ़ावा मिलेगा क्योंकि उन्होंने अपना पैसा जो करच किया है उसको पूरा करना है हम विदान सब्दा के सतर में भी खुल करके इस बात के उपर चर्चा करेंगे खुल करके सरकार को और सरकार के साथ दूसरे जो जो लोग जिन्नोंने पैसे का दुरूपयों किया उन सब की गेराबंदी करेंगे उन से सवाल करेंगे पुछेंगे और हम सबूत के साथ ये दिखाएंगे कि ये नोट जो है जिन नोटों के उपर नमबर लिखाव है जो केवल और केवल शराब खरीदने के लिए आप लोगों ने गरीब लोगों को दिया उनकी भी सब के सामने कुष्टी करवाएंगे और अलेक्शन कमिशन से मांग करेंगे कि इस अलेक्शन को रद किया जाए रद करके ऐसे लोगों के बैन लगाये जाए